अरे बच्चों, class twelfth Hindi elective officially जारी किया गया जेसीईआरटी द्वारा प्रश्न ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों महत्वपूर्ण प्रश्न जारी किया गया है, उसी को आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। चैनल पर पहली बार है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। Hindi Elective का पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, हिंदी निबंध का उत्कर्ष काल है। तो शुक्ल युग को हम लोग हिंदी निबंध का उत्कर्ष काल कहते हैं। दूसरा है, प्रेमचंद की छाया स्मृति किस विधा की रचना है? तो यह संस्मरणात्मक निबंध है। निबंध लेखन में प्रारंभ भाग को क्या कहते हैं? तो प्रस्तावना कहते हैं। प्रेमधन की छाया स्मृति पाठ के लेखक कौन है? तो रामचंद्र शुक्ल है। शुक्ल जी की मित्र मंडली का नाम उर्दू भाषी लोगों ने रख दिया था, तो क्या रखा था? तो निसंदेह मंडली रखा था। प्रेमधन जी किसे भाषा मानते थे? तो नागरी को। हिंदी साहित्य का इतिहास किनकी रचना है? तो रामचंद्र शुक्ल की। बच्चों ये सारे जो आंसर है वो भी जेसीईआरटी द्वारा ही जारी किया गया है, तो उन्हीं आंसरों को मैं बता रहा हूँ। देवसेना कस गीत के रचनाकार कौन है? तो जयशंकर प्रसाद। देवसेना का गीत निम्न में से किस नाटक से संबंध या नाटक होना चाहिए? तो स्कंदगुप्त से। वेदना शब्द का अर्थ क्या होगा? तो इसका अर्थ होगा पीड़ा। कॉर्निया कौन थी? तो सेल्यूकस की पुत्री। तरुशिखा का अर्थ बताए तो वृक्ष की सबसे ऊंची चोटी। कॉर्निया का गीत में स्त्री रूप में किसका मानवीकरण किया गया है? तो उषा का। सूरदास की झोपड़ी के लेखक कौन है? तो मुंशी प्रेमचंद। सूरदास की झोपड़ी में आग किसने लगाई थी? तो भैरव ने लगाई थी। सूरदास की झोपड़ी निम्न में से किस रचना से लिया गया है? तो रंगभूमि से। बालक बच गया पाठ के लेखक कौन है? तो गुलेरी जी। घड़ी के पुर्जे पाठ का सार क्या है? तो धर्म विषयक बखान या उपदेश करने वालों पर व्यंग है। उसने क्या उसने कहा था कि कहानीकार कौन है? तो चंद्र चंद्रधार शर्मा गुलेरी ने कहा था। कंठ रुकता जा रहा है, आ रहा है, काल देखो। प्रस्तुत पंक्तियों में काल शब्द का अर्थ होगा मृत्यु से। सरोज स्मृति नामक संस्मरण गीत के रचनाकार कौन थे? तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। सरोज स्मृति कविता है शोक गीत। सरोज का शैशव कहाँ बीता था? तो अपने ननिहाल में। निराला अपने हाथों से किसका तर्पण करना चाहता था? तो अपनी बेटी का। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह कुशीनगर उत्तर प्रदेश में। यह दीप अकेला कविता में दीप किसका प्रतीक है? तो मनुष्य का। मैंने देखा एक बूंद कविता का मूल सार क्या है? तो एक क्षण के महत्व का। लेखक संजीव का जन्म कब हुआ था? तो छः जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। तीस साल का सफरनामा किनकी रचना है? तो संजीव की। निम्न में कौन आरोहण के प्रमुख पात्र नहीं है? तो संजीव। समाचार लेखन की सबसे उपयोगी और लोकप्रिय शैली कौन सी है? उल्टा पिरामिड शैली। देखिए ये क्वेश्चन हिंदी कोर में इस बार एग्जाम में आया था।
पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं? तो तीन प्रकार के। बनारस शीर्षक कविता में किस परिवेश का चित्रण हुआ है? तो सांस्कृतिक सामाजिक। कवि ने बनारस को किसका शहर माना है? तो यहाँ हो जाएगा श्रद्धा भक्ति आस्था, तो इनमें सभी इसका आंसर होगा। संबदिया कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? तो हरगोविंद। हरगोविंद ने बड़ी बहुरिया की माँ से क्या झूठ बोला? तो वह सुख से है और दशहरा में खुद मिलने आएगी, ये दोनों बात उससे झूठ बोला गया था, सो सी हो गया। गांधी नेहरू और यासार अराफात शीर्षक पाठ के रचनाकार कौन है? तो भीष्म साहनी। भीष्म साहनी की पंडित नेहरू से भेंट कहाँ हुई थी? तो कश्मीर में। बिस्खोर की माटी कौन सी आत्मकथा का अंश है? तो नंगा लाई का गांव। कोरिया कोइया से क्या अभिप्राय है? तो जल में उगने वाला फूल है। संचार शब्द का अर्थ होता है चलना। जनसंचार के माध्यम है तो उपरोक्त सभी। कवि ने तोड़ो कविता में क्या आह्वान किया है? तो मन में व्याप्त उब और खींच को तोड़कर नवसृजन का। बसंत आया कविता में कवि की चिंता क्या है? तो मनुष्य का प्रकृति से रिश्ता टूटना। गधे ने लेखक की बात का क्या उत्तर दिया? तो हरी हरी घास का मैदान। मिल मालिक कैसा मजदूर चाहता था? चारों हाथ वाला। अमझर का क्या अर्थ होता है? तो आमों का झरना। मालवा में कौन जमा रहता है? तो मानसून। चौमासा किसे कहते हैं? तो बरसात के चार महीने। समाचार पत्र की आत्मा कहा जाता है? तो संपादकीय पृष्ठ को। रिपोर्ट प्रस्तुतिकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो रिपोर्टिंग। आलेख एक विधा है तो गद्य लेखन की। तुलसीदास का जीवन काल है सोलह सौ बत्तीस से सोलह सौ सत्ताईस। तुलसीदास की किस रचना को हिंदी का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य माना जाता है? तो रामचरितमानस। रही चली चित्रलिखी सी में कौन सा अलंकार है? तो उपमा। कर पंकज में कौन सा अलंकार है? रूपक। दूसरा देवदास किसकी रचना है? तो ममता कालिमा की। दूसरा देवदास में किस शहर का वर्णन किया गया है? हरिद्वार। बारहमासा किस प्रबंध काल का अंश है? तो पद्मावत। जायसी किस प्रकार की शाखा से संबंधित है? ज्ञान मार्गी। कामली पत्र की भाषा होनी चाहिए तो औपचारिक। पूर्व में प्रेषित पत्र का उत्तर न आने की दशा में कार्यालय को पुनः स्मरण दिलाने के लिए भेजा गया पत्र क्या कहलाता है? अनुस्मारक। ये भी हिंदी कोर सात तारीख के एग्जाम में ही क्वेश्चन आया था। अब हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे। जनसंचार किसे कहते हैं? तो जनसंचार से तात्पर्य उन सभी साधनों के अध्ययन एवं विश्लेषण से है जो एक साथ बहुत बड़ी जनसंख्या के साथ संचार संबंध स्थापित करने में सहायक होते हैं। संवादिया किसे कहते हैं? तो संवाद ले जाने या लाने वाले व्यक्ति को संवदिया कहा जाता है। खेत की रखवाली के लिए हाथी ने क्या शर्त रखी थी? तो खेत की रखवाली के लिए हाथी ने किसान की उपजे हुए फसल में उसका भी आधा हिस्सा होगा। राज की जनता अपना काम कैसे करने लगी? तो राज की जनता अपना काम आंख बंद करके करने लगी। ममता कालिमा के दो उपन्यास के नाम लिखे तो बेघर और दौड़। कविता बारह मासा में जिन चार महीनों का वर्णन है उसके नाम लिखे तो अगहन, पूस, माघ, फागुन। उसके बाद लघु उत्तरीय प्रश्न है, खाली कटोरे में बसंत का उतरना से क्या आशय है? तो उपयुक्त कथन का आशय यह है कि अब तक भिखारियों के जो कटोरे खाली थे वे अब भिक्षा से भर जाएंगे, लोग उनमें अब पैसे डालने आरंभ कर देंगे। भिखारियों की आंखें आनंद में चमकने लगती लगती है, लगता है मानो उनके कटोरे में बसंत उतर आया है। बड़ी बहुरिया का संवाद हरगोबिंद क्यों नहीं सुना सका? तो बड़ी बहुरिया पूरे गांव की लक्ष्मी थी। यदि वह बड़ी बहुरिया की विपत्ति कथा उसकी माँ से कहता तो वह उसे अपने पास बुला लेती। यह पूरे गांव की बदनामी थी। गांव की लक्ष्मी गांव छोड़कर चली जाएगी। सुनने वाले हरगोबिंद के गांव का नाम लेकर थूकेंगे, कैसा गांव है जहां लक्ष्मी जैसी बहुरिया दुख भोग रही है। इसी कारण हरगोबिंद बड़ी बहुरिया का संवाद उनकी माँ को नहीं सुना सका। पत्रकार कितने तरह के होते हैं? तो पत्रकार तीन तरह के होते हैं। पूर्वकालीन पत्रकार, तो इस श्रेणी में पत्रकार किसी समाचार संगठन से नियमित वेतन भोगी कर्मचारी होते हैं। दूसरा है अंशकालीन पत्रकार, इस श्रेणी में पत्रकार किसी समाचार संगठन के लिए एक निश्चित मानदेय पर एक निश्चित समय अवधि के लिए कार्य करते हैं। और फ्रीलांसर पत्रकार, इस श्रेणी के पत्रकार किसी विशेष समाचार संगठन के लिए कार्य नहीं करते, बल्कि वे भुगतान के आधार पर अलग-अलग समाचार पत्रों के लिए लिखते हैं। फिर लेखक ने अपना मालवा अध्ययन में क्या वर्णन किया है? तो लेखक ने अपना मालवा अध्याय में मालवा के लोगों का समान जीवन, वहाँ की प्रकृति और घटनाओं, उनका जनजीवन पर प्रभाव, मौसम, नदियाँ आदि का वर्णन किया। लेखक ने मालवा की संस्कृति का वर्णन भी अपना मालवा अध्याय में किया है। राम के प्रति अपने श्रद्धा भाव को भरत किस प्रकार प्रकट करते हैं, स्पष्ट करें। तो चित्रकूट पहुंचकर भरत ने गुरु वशिष्ठ जी के सामने भगवान शंकर को साक्षी मानकर श्री राम के प्रति अपनी श्रद्धा भावना को प्रकट किया है। भरत ने मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के प्रति कहा है कि वे अपराधियों को भी क्षमा करने वाले हैं और उन पर उनकी विशेष कृपा है। खेल खेल में उन पर कभी क्रोध न करने वाले राम बचपन से ही उन्हें हारे हुए खेल में भी जिता देते हैं। भरत उनके दर्शनों के प्यासे हैं। वे राम की कृपा करने की रीति को जानते हुए परम कृपालु है। भरत स्वयं को को सभी अनर्थों का मूल बताते हुए अपराधों के लिए क्षमा मांगते हुए श्री राम और सीता को अपना गुरु, स्वामी और साहिब मानते हैं तथा अपने निवेदन के अच्छे।
परिणाम के लिए प्रार्थना करते हुए कहते हैं कि जो राम विषैली जीवों को भी परम प्रिय हैं, उन्हें अपने शत्रु मानने वाली माता कैकेयी का पुत्र होने के कारण ही देव ने उन्हें दुख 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 दिया है, किंतु राम अब भी उनके स्नेह रखते हैं। उन्होंने स्वयं को भक्त तथा सीता राम को भक्त वत्सल कहकर अपनी श्रद्धा प्रकट की है। काव्य सौंदर्य स्पष्ट करे तो यहाँ आप देख सकते हैं ये काव्य है, इसका आंसर हो जाएगा। उपयुक्त छंद में कवि ने विरहिणी नायिका के संदेश का और उसकी विरह वेदना का चित्रण किया है। नायिका विरह के संदेश को भौरों तथा काक के माध्यम से नायक तक भेजना चाहती है। वह कहती है कि वे नायक से जाकर कहे कि उसका प्रिय विरह की आग में जलकर मर गई है। यदि उसे विश्वास ना हो तो यह प्रमाण दे कि आग में जलने का धुआं उन्होंने स्वयं देखा है। जायसी ने विरहिणी की मनोदशा का सुंदर चित्रण किया है। इस दोहे में कवि ने अतिशयोक्ति अलंकार का सफल प्रयोग करके चमत्कार उत्पन्न कर दिया है। विरह की आग से धुआं उठना तथा किसी का जलकर मर जाना असंभव है, परंतु कवि ने इसे संभव दिखाया है। उसके बाद है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। बड़ी बहुरिया अपने मायके संदेश क्यों भेजना चाहती थी? तो बड़ी बहुरिया के पति की अकाल मृत्यु हो जाने से हवेली की दुर्दशा हो गई थी। तीनों देवर शहर में जाकर बस गए थे। रैयतों ने जमीन पर दखल कर लिया था। अब बड़ी बहुरिया बहुत कष्ट में थी और बड़ी हवेली में अकेले रहती थी। उसके खाने पीने की व्यवस्था भी नहीं हो पाई थी। उसे कोई उधार भी नहीं देता था। मोदी आईना तागदा अपन करके अपमानित करती थी। भदुआ साग मतलब भथुआ साग खाकर कब तक गुजारा करती थी। अतः उस उसने अपनी माँ के पास संवादिया के द्वारा संवाद भिजवाया कि माँ उसे शीघ्र बुलवा ले, वह भाभी बच्चों की जूठन खाकर कोने में पड़ी रहेगी। यदि ऐसा ना हुआ तो वह किसी दिन आत्महत्या कर लेगी। दूसरा है अराफत के आतिथ्य प्रेम पर प्रकाश डाले। तो भीष्म साहनी और उसकी पत्नी को यासेर अराफात ने भोजन के लिए आमंत्रित किया था। जब वे लोग वहां पहुंचे तो यासेर अराफात ने बाहर आकर उनका स्वागत किया तथा चाय की मेज पर वे स्वयं फल छील कर उन्हें खिलाते रहे। उन्होंने शहद की चाय उनके लिए स्वयं बनाकर दी। यही नहीं, जब भीष्म जी टॉयलेट गए और बाहर निकले तो या यासेर अराफात स्वयं तौलिया लेकर टॉयलेट के दरवाजे पर खड़े रहे, जिससे भीष्म जी हाथ पोंछ सके। ये घटना उनके आतिथ्य प्रेम के प्रमाण है। फिर है अपने मोहल्ले में हुई चोरी की वारदात पर एक रिपोर्ट तैयार कीजिए। तो गत 20 जून 2016 को हमारे मोहल्ले में लाला खजूरी दास के यहाँ चोरी हो गई। चोरी रात के लगभग 12 बजे हुई। घर के सभी लोग शादी समारोह में गए थे। हमारे मोहल्ले में हर रोज़ रात 11 बजे से 2 बजे तक बिजली गुल हो जाती है। चोरों ने इसका भरपूर फायदा उठाया। वे पिछले के दरवाजे से कोठी में दाखिल हुए। उन्होंने घर की प्रत्येक चीज़ का मुआयना किया। वे अपने साथ पचास हज़ार रुपये नकद, इक्कीस तोले सोने और अन्य कीमती सामान ले गए। लाला जी की चोरी की बात सुबह अढ़ाई बजे पता चली जब वे वापस लौटे। वे कुछ गणमान्य व्यक्तियों को साथ लेकर थाने में पहुंचे।
पुलिस ने चोरी की रिपोर्ट दर्ज कर ली है, वह चोरों की तलाश में जुट गई है। इंस्पेक्टर महोदय ने आश्वासन दिया है कि जल्द ही चोरों को पकड़ लिया जाएगा। चौथा है, जनसंख्या वृद्धि समस्या समाधान पर आलेख लिखे। यदि यह कहा जाए कि बढ़ती जनसंख्या देश की सारी समस्याओं की जड़ है तो यह बात बहुत सच माननी पड़ेगी। बाजारों में चलना दुश्वार है, रेलों और बसों में मारा मार है, महंगाई से हाहाकार है, राशन पानी नौकरी के लिए लंबी कतार है, एक खाली जगह के लिए प्रार्थना पत्र हजारों हजार है। सिर्फ जनसंख्या वृद्धि के कारण सारे विकास कार्यों का बंटाधार है। संक्षेप कहे तो सौ बीमार और एक अनार है। यह देश लगभग एक जनसंख्या वृद्धि के कारण जनसंख्या में वृद्धि के अनेक कारण हैं। धार्मिक अंधविश्वास इसका प्रमुख कारण है। संतान को ईश्वर का वरदान मानने वाले लोग इसके लिए जिम्मेदार है। चाहे खिलौन खिलौना खिलाने के लिए रोटी, पहनाने के लिए वस्त्र, पढ़ाने को धन और रहने को छप्पर ना हो, लेकिन ये मूढ़ लोग भूखे, अर्धनंगे, अनपढ़ बच्चों की कतारें खड़ी करने में नहीं शर्माते। पुत्र को पुत्री से अधिक महत्व देना, गरीबी, बाल विवाह, सुरक्षा की भावना आदि कारण भी जनसंख्या को बढ़ाने वाली है। बढ़ती जनसंख्या के दुष्परिणाम। तो जनसंख्या के अबाध वृद्धि ने अंदेशा में अनेक समस्याएं खड़ी कर दी है। विकट बेरोजगारी, हाहाकार मचाती महंगाई, गरीबी, अशिक्षा, बढ़ते अपराध, कुपोषण, बढ़ता प्रदूषण आदि जनसंख्या वृद्धि के ही कुपरिणाम है। बिजली, पानी, सड़क एवं स्वास्थ्य सेवाएं दुर्लभ हो जाते हैं। जनसंख्या का यह विकराल दैत्य सारे विकास कार्यों और प्रगति को तो हजम कर जाता है। राजनेता भी इसके लिए कम जिम्मेदार नहीं है। इस राष्ट्रीय समस्या पर भी उनका दृष्टिकोण संप्रदायवादी है। नियंत्रण के उपाय। तो जनसंख्या पर नियंत्रण करना किया जाना अत्यंत आवश्यक है। इस समस्या के हल के लिए विवाह की न्यूनतम आयु में वृद्धि को सीमित रखने के उपायों का समुचित प्रसार होना चाहिए। सरकार की ओर से छोटे परिवार वालों को प्रोत्साहन और विशेष सुविधाएं मिलनी चाहिए। मनोवैज्ञानिक प्रसार भी बहुत उपयोगी सिद्ध हो सकता है, किंतु वह आजकल टीवी पर दिखाए जाने वाले भोड़े और अश्लील विज्ञापनों जैसा ना हो। इसके अतिरिक्त कुछ कठोर उपाय भी अपनाने होंगे। दो बच्चों से अधिक पैदा करने वाले को रस की सुविधा से वंचित किया जाएगा। आरक्षण या छूट केवल दो या तीन बच्चों तक ही सीमित रहे। धर्माचार्यों को भी अंधविश्वासों पर प्रहार करते हुए लोगों को सही मार्गदर्शन करना चाहिए। बढ़ती जनसंख्या पूरी मानव जाति के लिए खतरे की घंटी। यदि हम इसी तरह आंख बंद करके जनसंख्या बढ़ाते रहे तो हमारी धरती एक दिन भूखी, नंगी, उजाड़ और हिंसक मनुष्यों की निवास स्थली बनकर रह जाएगी। अगला है पाठ के आधार पर हर की पौड़ी पर आने वाली गंगा जी की आरती का भावपूर्ण वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो हर की पौड़ी पर होने वाली गंगा जी की आरती सभी भक्तों के लिए एक मनोरम दृश्य होता है। आरती का एक एक शब्दावली हृदयस्पर्शी होता है, जो दूर दूर के आए भक्तों को इतना सुख व आनंद प्रदान करता है कि वे मार्ग के समस्त कष्ट व खर्चों को भूलकर तल्लीन हो जाते हैं। पुजारी जब नीलांजलि को गंगा से स्पर्श करता है तो ऐसा प्रतीत होता है कि वह अपना संबोधन उन तक पहुंचा रहा हो। गंगा जल पर सहस्त्र बाती वाले दीपों की डलियाँ झिलमिला रही है और अगरू चंदन की सुगंध से चारों ओर वातावरण सुगंधित हो जाता है। छठा है, राम के वन गमन के बाद उनकी वस्तुओं छोड़कर माँ कौशल्या कैसा अनुभव करती है, अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। तो राम, लक्ष्मण और सीता जी वन चले गए, उनके दैनिक उपयोग की वस्तुएं तथा अश्व आदि रजोचित साजो सम्मान अयोध्या में माता कौशल्या को हमेशा उनकी याद दिलाते हैं। श्री राम के हाथ में रहने वाले धनुष्मान को देखकर माता भावविहीन हो जाती। इसी प्रकार खड़ाओं का त्याग करके नंगे पांव वन को चले गए राम जी की खड़ाओं को देखकर माता कौशल्या व्याकुल हो जाती है। राम के शयन कक्ष में उनकी उपस्थिति मानकर भ्रमित माता उन्हें जगाने के लिए पुकारने लगती, किंतु राम वन को चले गए जानकर पुनः चित्र की भांति जड़वत रुक जाती है। पुत्र के वियोग में माता की मनोदशा असंतुलित व्यवहार करती प्रतीत होती है, जो स्वाभाविक ही है। गोस्वामी जी ने अपने पद में इसका अत्यंत मार्मिक एवं स्वाभाविक चित्रण किया है। तो बच्चों, ये सारे प्रश्न जेसीईआरटी दिया, जेसीईआरटी द्वारा ऑफिशियल जारी किया गया प्रश्न है। एग्जाम में जाने से पहले एक बार जरूर देख ले। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।